नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प डिस्कशन करने वाले हैं afghanistan से जुड़ा हुआ। यहां पे आप हेडलाइन देख सकते हो, Zablon Simintov एक पर्सनालिटी है। Zablon Simintov is considered as the last Jew who is there present in Afghanistan. और अब हाल ही में यह खबर आई है कि Zablon Simintov जो आखिरी Jew है जो judaism फॉलो करते हैं, वो afghanistan में है, वो एक synagogue में रहते हैं वहां पे, वो अभी afghanistan से बाहर निकलने वाले हैं। उन्होंने स्टेटमेंट दिया है ये। तो हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे क्यों Zablon Simintov afghanistan छोड़ के जाने की बातें कर रहे हैं, कौन है Zablon Simintov एग्जैक्टली, और इस सब से at the end of the discussion हम लोग एक निष्कर्ष निकालेंगे। It is not just about one personality but it is about minorities in Afghanistan going into future on which we have to keep an eye on. तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं, अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। So stay tuned with me. I am your friend Rahul Saigaonkar. If you want to follow me, you can follow me on these IDs. And if you are preparing for UPSC Civil Service Examination, we have a good news for you. We have a smart course on StudyIQ platform. Just visit studyiq.com or download the app from Google Play Store to know more about our platform. चलिए बात करते हैं खबर के बारे में, ये क्यों हो रहा है। Zablon Simintov ने अनाउंस ये किया है कि वो सितंबर में afghanistan छोड़ के जाने वाले हैं। क्यों? क्योंकि हम सब जानते हैं कि बाइडन सरकार, यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, उन्होंने अनाउंस किया है कि वो विथड्रॉ करेंगे afghanistan से कंप्लीटली यूनाइटेड स्टेट्स की फोर्सेस, नेटो के फोर्सेस बाय सितंबर 11 2021। अब इसके बाद होगा क्या? हम जानते हैं कि before Joe Biden it was Donald Trump जिन्होंने एक अग्रीमेंट साइन किया, दोहा अग्रीमेंट साइन किया। किसके साथ? उन्होंने साइन किया था Taliban के साथ। पिछले साल मार्च 2020 में Taliban के साथ यूनाइटेड स्टेट्स ने अग्रीमेंट साइन किया कि वो अपनी सारी फोर्सेस निकालेंगे और इवेंचुअली इंट्रा afghan टॉक्स होगी। अब इंट्रा afghan टॉक्स का मतलब क्या होगा? यूनाइटेड स्टेट्स और उनके सोल्जर्स जब बाहर निकलेंगे तो afghanistan में एक सम्मिश्र सरकार बनेगी, यानी कि एक यूनिटी सरकार बनेगी जहां पे afghan नेशनल गवर्नमेंट तो रहेगी ही रहेगी, उसके साथ ही साथ अब Taliban के रिप्रेजेंटेटिव्स भी गवर्नमेंट में रहेंगे। और हम जानते हैं कि ये दोनों they are at loggerheads. Why? Because Afghan national government it believes in democracy, क्योंकि, अ, डेमोक्रेसी वो प्रमोट करते हैं, ह्यूमन राइट्स वो प्रमोट करते हैं, राइट्स ऑफ वुमेन वो प्रमोट करते हैं, और Taliban it believes in Sharia law और इस्लामिक लॉ, राइट? तो they both are at loggerheads. अब इसके चलते Zablon Simintov जो सिंगल लास्ट Jew कहे जाते हैं afghanistan में, वो फाइनली देश छोड़ के जाने वाले हैं, क्योंकि उन्हें ये डर लगा हुआ है कि Taliban जब पावर में वापस आएगा, ताली-, Taliban जब अगले सितंबर में यूनाइटेड स्टेट्स जब बाहर निकलेगा, उसके बाद Taliban पावर में आएगा और Taliban अपनी शरिया लॉ इंपोज जब करेगा तो they are going to persecute the minorities, persecute the Jews. तो इसीलिए Zablon Simintov ने डिसाइड किया है कि he is going to leave Afghanistan. This is Zablon Simintov, जो लास्ट Jew कहे जाते हैं Afghanistan में। वो रहते हैं कहां पे? हेरात में, राइट। और अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो या फिर कोई और कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे हो जहां पे एमसीक्यूज आते हैं, तो आपको यहाँ पे कुछ चीज पे ध्यान देना पड़ेगा in terms of Afghanistan, which is always in news. आपको याद रखना है कि नॉर्थ टू साउथ इनकी सिटीज कहाँ पे, देखिए Mazar Sharif is towards the north, Kabul बस थोड़ा सा हायर लैटिट्यूड पे आता है हेरात से, तो पहले आता है नॉर्दर्न साइड में मज़ार शरीफ, नेक्स्ट आता है Kabul, नेक्स्ट आता है हेरात और नेक्स्ट आता है Kandahar. These four are the cities from north to south in Afghanistan. कभी-कभी ऐसे सवाल आ जाते हैं इन एमसीक्यूज, तो just remember this. Let's talk about Zablon Simintov and get back to our discussion. देखिए, Zablon Simintov से पहले अगर हम लोग बात करें Jews के बारे में, इन जनरल Jews Afghanistan में ढाई हजार साल से ही रहते आए, हजारों Jews यहाँ रहते थे। यहाँ पे चार synagogue है, यानी कि उनके समझ लीजिए कि मंदिर है, जो टेस्टिमनी है कि यहाँ पे काफी ज्यादा प्रेजेंस थी Jews की। लेकिन पिछले कुछ दशकों में हम लोगों ने देखा है कि Afghanistan has become the graveyard of empires. यहाँ पे Russians were involved, later on Mujahideen grew, later on America ने इन्वेड किया। अब वहां पे बहुत ज्यादा, अ, इस्लामाइजेशन जरूर हो चुका है। अब इसकी वजह से Jews have been persecuted. और जब से Israel बना है 1949 में, तब से हम लोगों ने देखा है कि जहां कहीं पे भी पूरे विश्व में Jews है वो Israel की तरफ एक्सोडस कर रहे हैं, और Afghanistan से भी बहुत सारे Jews जा चुके हैं इन Israel, राइट। लेकिन यहां पे एक लास्ट मैन स्टैंडिंग और single man is Zablon Simintov. अगर हम लोग Zablon Simintov की बात करें, 1950 के दशकों में हेरात में वो पैदा हुए थे और उन्होंने मल्टीपल रूल्स देखे। In initially when he was born, when he was present in Afghanistan, it was ruled by King Mohammad Zahir Shah, यानी कि एक मोनार्की थी। लेकिन उसके बाद Simintov की स्टोरी कुछ काफी दुखद रही है। Simintov की स्टोरी रही है story of persecution, story of exodus, story of patriotism. क्यों? क्योंकि Jews को परसिक्यूट करने लगे Afghanistan में। उसके बाद Zablon Simintov खुद ही Afghanistan छोड़ के भी चले गए थे, लेकिन फिर से वो वापस आ गए। उन्हें लगा कि नहीं, Afghanistan मेरा घर है, तो इसीलिए वो वापस भी आए। तो it's a story of patriotism also. अगर हम लोग Zablon Simintov की बात करें, Simintov was a carpet merchant initially. वो कारपेट बेचते थे, कारपेट के एक मर्चेंट थे। इनफैक्ट उन्होंने afghan आर्मी में भी सर्व किया।
नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद जब Taliban started to rise its head, जब Taliban का रूल बना यहाँ पे Afghanistan में, तब उन्हें परसिक्यूट किया गया और इस सेक्टेरियन वायलेंस में Zablon Simintov Afghanistan छोड़ के बाहर निकल गए, कहाँ पे? Israel. लेकिन बाद में वो फिर वापस आए क्योंकि उन्हें लगा नहीं Afghanistan मेरा घर है, it is my homeland, so he came back. But remember Simintov की वाइफ, उनकी दो बेटियाँ, उनकी सिस्टर्स वो नहीं आई, they still live in Israel, Israel the Jew country, right. तो अगर हम लोग Zablon Simintov की स्टोरी देखें, इससे हम लोग थोड़ा सा इतिहास के बारे में जानेंगे। देखिए Zablon Simintov की स्टोरी, मैंने कहा कि it's a story of persecution, it's a story of exodus, it's a story of survival. तो उन्होंने सबसे पहले मोनार्की देखी, मोनार्की के बाद उन्होंने कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन देखा, कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन के साथ ही साथ उन्होंने सोवियत यूनियन का, यूएसएसआर का इंटरवेंशन देखा यहां पे। उसके बाद उन्होंने ग्रोथ ऑफ मुजाहिदीन देखा। इस मुजाहिदीन को किसने प्रमोट किया? यूनाइटेड स्टेट्स ने प्रमोट किया। तो उन्होंने मुजाहिदीन का सिविल वॉर भी देखा। उसके बाद उन्होंने 1996 से लेके 2001 तक Taliban का टेक ओवर भी देखा, Taliban and Taliban Sharia rule, Taliban violence, Taliban persecution of minorities भी देखा। और जब Taliban यहां पे रूल में था तब Zablon Simintov को उन्होंने 4 बार प्रिजन में डाला। इनफैक्ट एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है Zablon Simintov की, उन्हीं की जबानी वो कहते हैं कि Taliban ने उन्हें इंसेंटिव की बात की थी, उन्हें कैश इंसेंटिव की बात की थी, उनको कहा था कि आप इस्लाम में कन्वर्ट कर लीजिए और हम आपको इतना इतना कैश देंगे, कहा गया था Zablon Simintov को। लेकिन Zablon Simintov ने मना कर दिया। इनफैक्ट वो कहते हैं कि उन्होंने एक काउंटर ऑफर दिया था to Talibanis to convert to Judaism itself. So very very interesting story of Simintov. अब इसके बाद 2001 के बाद जब 9/11 का इंसिडेंट हुआ, twin tower incident, terror attack, उसके बाद अमेरिका ने इन्वेड किया Afghanistan को और तब से it is a war ravaged country. We all know the war is going on between, uh, the US forces, the NATO forces and the Talibanis and al Qaeda. अब इन सब के बीच Zablon Simintov, he stood tall, he stood tall for his own religion. In fact ये कहा जाता है कि 2005 तक ज़ाबुलान के साथ एक और जीव भी थे, लेकिन 2005 में उनकी डेथ हो गई। तो since then Zablon Simintov is only Jew right now present in Afghanistan. लेकिन अब फाइनली क्या हुआ है? अब फाइनली वो जो एक सिंगल आशा की किरण थी, final person, a Jew person in Afghanistan, he is now ready to leave Afghanistan. Zablon Simintov ने स्टेटमेंट दिया है कि Taliban आज भी 21 साल के बाद भी, यानी कि 1990 में जो शुरू हुई थी लड़ाई, आज भी Taliban वैसा ही है। वो कहते हैं कि I have lost faith in Afghanistan, there is no more life here.
और बहुत सारे जो न्यूज़ रिपोर्ट्स बताते हैं कि ये क्यों हुआ, क्योंकि हाल ही में रिसेंटली एक वीडियो वायरल हुआ था afghanistan में जहां पे Taliban के, अ, कुछ मिलिटेंट्स ने एक महिला को फ्लॉग किया था, यानी कि कोड़ों से मार दी थी उस महिला को। क्यों? Just because that female was talking to someone on mobile phone, इसीलिए शी वाज पनिश्ड। तो ये वीडियो वायरल होने के बाद कहा जाता है कि Zablon Simintov has lost the will to stay any longer in Afghanistan. वो कहते हैं कि there is no more life in Afghanistan because after September when the United States and the NATO forces are going to come out of Afghanistan, Taliban will again come to rule and Taliban will again start its sectarian violence. तो इस, इसी बीच Zablon Simintov ने कहा कि after our two important festivals Rosh Hashanah और यॉम किपर, और मैं चाहता हूं कि हमारे व्यूअर्स इसके ऊपर रिसर्च करके मुझे बताएं कि रोश हशाना और यॉम किपर क्या होता है, क्या फेस्टिवल्स है ये ज्यूज के। उन्होंने कहा कि ये दो फेस्टिवल होने के बाद I will leave Afghanistan and he said that I will watch on TV in Israel what is happening in Afghanistan. So this is a very, very interesting story of a single Jew in Afghanistan who is now going to leave Afghanistan in September 2021. But it is not about a single person. एक लार्जर पिक्चर की अगर हम लोग बात करें तो Zablon Simintov एक इंडिकेशन है, वो एक इंडिकेटर है किस चीज की, कि आने वाले दिनों में afghanistan में क्या होने वाला है। क्योंकि सितंबर के बाद अगर एक यूनिटी गवर्नमेंट आएगी, Afghan national government and the Taliban forces, what is going to happen? What is the forecast there? People are scared, especially minorities are scared, women are scared, vulnerable people are scared there. तो इन सब चीजों से हमें किस चीज पे ध्यान देना है? हमें ध्यान देना है कि हाउ द न्यू गवर्नमेंट, जब यूनाइटेड स्टेट्स की फोर्सेस हट जाएंगी सितंबर में, उसके बाद जब दूसरी सरकार आएगी afghanistan में, तो किस तरह से वहां पे वो माइनॉरिटीज को ट्रीट करेंगी, क्या नया संविधान रहेगा, इसके ऊपर सबकी नजर रहेगी। और इस चीज के ऊपर अगर कोई डेवलपमेंट आएगी तो we will bring it to you as soon as possible on StudyIQ. So that is it right now from my side on this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।